हाँ जी बच्चों, this is relative motion. VA मतलब VAG and VA they are same. Velocity of A with respect to ground, है ना जी। बहुत सारी बुक VA का मतलब क्या है, it is with respect to ground and ground is at rest. VGA velocity of ground with respect to A, VAB मतलब velocity of A with respect to B, B A को देख रहा है, B is observer, B को आपको रेस्ट पे कंसीडर करना है। VAB equals to VA minus VB और VBA VB minus VA, तो VAB equals to minus of VBA। Main points है, एग्जाम्पल एक लेते हैं जी हम। कोई एक बॉडी है जी A moving with 10 metre per second, यहाँ पर बॉडी बी है जी moving with 10 metre per second. So I will write VA, vector नहीं लगा रहे बेटा, अंडरस्टूड है कि वेक्टर है जी, ठीक है जी, एरो नहीं लगा रहे, अंडरस्टूड है वेक्टर है। VA कितना है 10 आई और VB कितना है बताओ, 10 I. Okay, so what is VAB? It is VA minus VB, 10 I minus 10 I, relative velocity is 0. Relative velocity is 0 because both are moving with the same velocity. So relative velocity is 0. Next question. Next question beta. Question number 2. Block A moving with velocity 10 meter per second. Block B moving with velocity 20 meter per second. Okay, find the relative velocity. शाबाश, दोनों निकालिए, VAB निकालो बेटा और VBA भी निकालो। चलो आपको मौका दिया, हरी अप। यहाँ पर B ऑब्जर्वर है, B को क्या नजर आएगा? B को नजर आएगा VA minus VB, direct value भर रहा हूं, 10 I minus VB कितना है, माइनस ट्वेंटी आई, तो ऑब्जर्वेशन क्या आई जी, प्लस थर्टी आई। मतलब B, B क्या बोल रहा है, B बोल रहा है जी A किधर जा रहा है, A राइट साइड जा रहा है, कितनी वेलोसिटी से, थर्टी आई। B क्या बोल रहा है, B बोल रहा है जी A राइट साइड जा रहा है क्योंकि A is approaching to B, A की वेलोसिटी बढ़ रही है क्योंकि ये खुद भी मूव कर रहा है, तो B को क्या नजर आएगा, A कितनी, कितनी वेलोसिटी से आ रहा है, थर्टी आई कैप। अगर A से पूछे A क्या बोलेगा, VB minus VA, what is VB? Minus twenty I minus ten I. देखो क्या बोल रहा है ये, ए क्या बोल रहा है, ए को लग रहा है कि बी है इधर आ रहा है माइनस की तरफ, कितनी वेलोसिटी से, माइनस थर्टी आई। क्या आपको कंसेप्ट समझ में आया बेटा? चलो आगे जी, यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जी, नोट कर ले। क्या पॉइंट है बच्चों? Magnitude of relative velocity, magnitude of relative velocity when two objects are moving in same direction is equal to difference in speeds. मतलब अगर आपको रिलेटिविस्टिक वेलोसिटी निकालनी है, उसका मॉडुलस निकालना है, मैग्नीट्यूड निकालना है, तो ए का मॉडुलस माइनस बी का मॉडुलस। ठीक है जी, ठीक है जी, क्लियर। We relativistic दोनों का मॉडुलस आ जाएगा, और आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, रिलेटिविस्टिक अगर बी बड़ा है तो minus velocity of A, relativistic निकालनी है तो। जैसे बच्चों एक बॉडी है जो राइट साइड जा रही है, कितनी वेलोसिटी से, वी ए, और दूसरी बॉडी है लेफ्ट साइड आ रही, कितनी वेलोसिटी से, ये भी वी ए। यहाँ पर देखो ये वी बी है और ये वी बी है। ओके, तो दोनों केस समझते हैं क्या आएँगे। वी ए बी का क्या मतलब है, वी ए बी का मतलब है जी ए का रिलेटिव वेलोसिटी माइनस बी का रिलेटिव वेलोसिटी। ठीक है जी, अगर क्या है बेटा, वी ए बड़ा है वी बी से। ठीक है जी, क्लियर।
बेटा सेम डायरेक्शन में मूव करने चाहिए, कंडीशन है, चाहे अपोजिट है चाहे कैसे भी है, वो डिपेंड नहीं करता, है ना। Moving in the same direction उनका क्या होगा जी? देखो यहाँ पर पहली डायग्राम में वी और वी बी क्या है जी, दोनों सेम जा रहे हैं, चाहे लेफ्ट साइड जाए अपोजिट जाए, यहाँ पर दोनों क्या जा रहे हैं, सेम जा रहे हैं, डायरेक्शन सेम होनी चाहिए। या इसको आप क्या लिख सकते हो, आप लिख सकते हो V B minus V A अगर वी बी बड़ा है वी ए से, मतलब किसी में भी हम कोई माइनस कर सकते हैं, ठीक है जी। अगर सेम डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं तो रिलेटिव वेलोसिटी निकालने के लिए आपको बड़े में से छोटा माइनस कर देना है, सिंपल लॉजिक है, ठीक है बेटा। सेम डायरेक्शन में क्या करना बताओ यार, बड़े में से छोटा, यही तो लिखा है यहाँ पर, बड़े में से छोटा माइनस कर दो यार, ए बड़ा है, यहाँ क्या लिखा है, बी बड़ा है, तो V B minus V A. Shortcut सिखाया जा रहा है तुम्हें कि आपको कुछ नहीं करना है, सेम डायरेक्शन में क्या करना है, माइनस करना है, किसमें, बड़े में से छोटा माइनस करना है, तुरंत आंसर आ जाएगा आपका। क्या तुम्हें देखो यहाँ पर हमने कितने स्टेप किए हैं, यहाँ पर क्या है, सिंपल सब्सट्रैक्शन करना है। स्मार्ट कैसे फास्ट क्वेश्चन करोगे, ये आपको टेक्निक यहाँ बताई जा रही है। आगे बढ़ो, अगर वो अपोजिट जा रहे हैं तो क्या होगा बेटा, ठीक है लिखिए। फास्ट क्वेश्चन कैसे लगाना है जी, सेम डायरेक्शन में दोनों को बड़े में से छोटा माइनस करना है, अगर अपोजिट हो तो लिखिए magnitude, magnitude of relative velocity when objects are moving in opposite direction is equal to sum of speeds. अगर अपोजिट डायरेक्शन में है तो बिल्कुल आसान काम है बेटा, क्या है, मान लो ये वी ए जा रहा है, ये वी बी जा रहा है, ठीक है जी, या वी ए इधर जा रहा है और वी बी, दोनों में अपोजिट बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं?
पौने बारह। हाँ जी, क्या आएगा जी? V A B is what? V A, बेटा ये आपको शॉर्टकट यहाँ पर सिखाया जा रहा है कि भाई अगर दो ऑब्जेक्ट अपोजिट मूव कर रहे हैं तो आप दोनों को जोड़ दो, खत्म फिजिक्स, इस टॉपिक का फिजिक्स खत्म। अपोजिट जा रहे हैं तो जोड़ दो, सेम जा रहे हैं तो फिर से बताओ, सेम जा रहे हैं तो माइनस, अपोजिट जा रहे हैं तो प्लस। इसको अप्लाई करते हैं जी क्वेश्चन पे। जैसे एक ब्लॉक है जी, 30 मीटर ए है बॉडी, 30 मीटर पर सेकेंड से आगे बढ़ रही है। एक दूसरी बॉडी है जी बी, कितनी स्पीड से आगे बढ़ रही है? 20 मीटर पर सेकेंड। तो बताओ वी ए बी क्या होगा? दोनों को माइनस करना है, दोनों को सेम डायरेक्शन है ना, आंसर 10 आ रहा है कि नहीं आ रहा बताओ। तो वी ए बी क्या आएगा? V A minus V B, V A कितना है? 30 माइनस 20, that is 10 आई आ गया। आई के आप डायरेक्शन बता रहा है, मैग्नीट्यूड is 10। तो 30 में से बीस, 20 गया, आंसर क्या आया? 10 आया। अगर आपको निकालना है वी बी ए तो क्या आ जाएगा? अपोजिट होता है जी। चलो जी, तो क्वेश्चन लगाना सीखते हैं जी इस पे। क्या क्वेश्चन है जी, देखिए, a car is moving with 10 meter per second towards east and car B is with 20 meter per second, समझ लें इसको, ईस्ट 30 डिग्री नॉर्थ, फाइंड VAB। एक कार है जी 10 मीटर ईस्ट की तरफ जा रही है, तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं जी हम?
डायग्राम स्केच करते हैं बेटा आंसर के अंदर। ईस्ट थर्टी डिग्री नॉर्थ का मतलब क्या है? ईस्ट थर्टी डिग्री नॉर्थ का मतलब क्या है? इसका मतलब है जी object is making an angle of thirty degree north of east. North of east का मतलब है नॉर्थ वाली तरफ ईस्ट के साथ एंगल, ईस्ट के साथ एंगल, ईस्ट के साथ एंगल, इसका मीनिंग है जी, स्टैंडर्ड वर्डिंग है। तो देखिए ये ईस्ट है बेटा, ये नॉर्थ है जी, कितना एंगल बनाया? थर्टी डिग्री, ठीक है। तो अगर आंसर समझ में आ रहा है, हमारा वी ए कितना दिया आपको? टेन आई कैप। बच्चों आपको बात समझ में आ रही है? अभी हम वेक्टर नहीं डालते हैं, थोड़ा टाइम सेविंग है, और वेक्टर सारे आई कैप लग गया तो वेक्टर अपने आप ही है वो, क्लियर है ना जी? वो अपने आप वेक्टर्स ही हैं सारे। वीवी के टुकड़े करने पड़ेंगे यार, करो, क्या करोगे बताओ? कितना था जी वीवी? ट्वेंटी, ट्वेंटी क्या है जी? Twenty cos thirty I cap, twenty sine thirty J cap. इतना समझ में आया बेटा? क्या बन गया? कॉस थर्टी कितना? Root three by two, ten root three I cap, sine thirty half, ten J cap. तो व्हाट इज वी ए बी? क्या है जी? V A minus V B, तो टेन आई माइनस क्या आएगा? Ten root thirty I plus ten root ten J, कितना आ गया जी आंसर में? Ten common, one minus root three I cap minus ten J cap. ये क्या आ गई जी आपकी रिलेटिव वेलोसिटी। क्लियर? वी ए बी निकालना आ गया। आप अगर वी बी ए निकालेंगे बहुत आसान है, माइनस ऑफ वी ए बी क्या आ जाएगा? ये प्लस बन जाएगा, टेन जे कैप माइनस क्या आ जाएगा? Ten of one minus root three I cap.
क्या तुम्हें रिलेटिव वेलोसिटी का इतना फंडा समझ में आया बेटा? बोलिए, क्लियर है जी? कोई डाउट है तो बता दीजिए। बी के तोड़ लिए टुकड़े, वी ए बी क्या होता है? V A minus V B, तुरंत माइनस कर दिया बेटा। क्लियर? कोई डाउट? वी वी ए क्या होता है? माइनस ऑफ वी ए बी, तो माइनस लगा दिया, यहाँ पर उल्टा कर दिया, टेन जे आ गया, यहाँ माइनस कर दिया। क्वेश्चन है जी, velocity of train, train is 10 meter per second towards east. A monkey is running in opposite direction on roof of a train. If velocity of monkey, if velocity of monkey with respect to train is 3 meter per second, find velocity of monkey with respect to ground. आ, हाँ जी बेटा, एकदम इजी क्वेश्चन है। सबसे पहले क्या दिया है जी, वेलोसिटी ऑफ ट्रेन वीटी दे रखा है, टुवर्ड्स ईस्ट, मतलब आई कैप टेन आई कैप, ये विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड ही होता है, अंडरस्टूड है बेटे, कुछ ना लिखा हो वो ग्राउंड के रिस्पेक्ट ही होता है। और क्या दिया जी आपको, velocity of monkey with respect to train क्या दिया जी, 3 मीटर पर सेकेंड। ओके, पूछा क्या है आपसे, velocity of monkey with respect to ground, ये क्या होगा, वेलोसिटी ऑफ मंकी ग्राउंड क्या होता है, हमेशा रेस्ट पे होता है। वीएम पूछा है जी। ओके ओके, तो आप देखिए वीएमटी क्या है, it is VM minus VT.
बोलो बच्चों, वी एम माइनस, तो वी एम की वैल्यू निकालनी है। ये कितना दिया है? थ्री दिया है। वी टी कितना है? टेन। ओके, वी एम कितना आ गया? Thirteen metre per second. Monkeys running in opposite direction of train, थोड़ा समझना पड़ेगा यार, मंकी का डायरेक्शन क्या है? अपोजिट है, तो ये क्या आएगा बेटा, ये क्या आएगा? हाँ जी, ये अपोजिट है तो मैं इसको क्या लिखूँगा? I will write minus I cap, ये क्या है? प्लस आई कैप, तो ये क्या हो जाएगा? हाँ जी, वीएमटी में क्या आ जाएगा? माइनस आई कैप, और क्या है जी ये? टेन आई कैप, क्या बन जाएगा ये? इधर गया क्या, कितना बन जाएगा? Seven I cap is your VM. समझ में आया जी कैसे डायरेक्शन लेनी है आपको? डायरेक्शन नहीं ले रहे थे, आंसर थर्टीन आ रहा था, तो we have to consider the direction because क्या लिखा है? Monkey is running in opposite direction. ठीक है, ठीक है बेटा। अभी यहाँ पर वो बात खत्म हो जाती है जो मैंने कहा था, अपोजिट डायरेक्शन में आप यहाँ पर नहीं लग रही, क्यों? समझ लेना बेटा, जब दोनों प्लेटफॉर्म, ये कब वैलिड है, ऊपर वाला फंडा कब वैलिड है, सेम डायरेक्शन में माइनस कर दो, अपोजिट में ऐड कर दो, कब वैलिड है? जब ग्राउंड मूव नहीं करता, जब ग्राउंड मूव नहीं करता तो ये वैलिड है। अगर प्लेटफॉर्म मूव करेगा तो कंसेप्ट उल्टे हो जाएँगे, सेम डायरेक्शन में ऐड करना पड़ेगा, अपोजिट डायरेक्शन में। ये बात आप नोट कर लो बेटा, जब प्लेटफॉर्म मूव करते हैं, प्लेटफॉर्म समझते हैं, ये, ये फिजिक्स वहाँ ये फिजिक्स नहीं वैलिड है। ये कब वैलिड है जी? ये विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड में वैलिड है। अब देखो ट्रेन पे मंकी दौड़ रहा है तो ट्रेन इज मूविंग, आप ग्राउंड पे दौड़ रहे हो, ग्राउंड इज नॉट मूविंग। तो जब बेस मूव करता है, आप लिख लीजिए यहाँ पर शॉर्टकट क्या है इसका, ये भी अच्छा शॉर्टकट है, If base is moving तो क्या होगा? Same direction add opposite direction minus. अगर बेस मूव करता हूँ, एग्जाम्पल है जैसे आप रिवर में स्विमिंग कर रहे हो तो उसमें आपका बेस क्या है, मूव कर रहा है। आप किसी मॉल में जा रहे हो तो इलेक्ट्रिक सीढ़ियाँ, इलेक्ट्रिक सीढ़ियाँ चलती हैं, समझ रहे हो आप? तो अगर वो सीढ़ियाँ, मान लो कोई सीढ़ियाँ हैं ये जो मूव कर रही हैं बेटा फॉरवर्ड डायरेक्शन में पाँच मीटर पर सेकंड के साथ, और आप इस पे चढ़ रहे हो तीन मीटर पर सेकंड के साथ, तो नेट रिलेटिव वेलोसिटी क्या आ जाएगी? It is eight. बात समझ में आ रही है? It is eight. ऐसा नहीं है माइनस कर दोगे आप, क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो समझ में आ रहा है? जैसे यार शिप है, ये टेन मीटर पर सेकंड के साथ चल रहा है, यहाँ पर पानी है बेटा, पानी जा रहा है ट्वेंटी मीटर पर सेकंड के साथ, तो रिलेटिव वेलोसिटी क्या हो जाएगी? समझ में आया? ऊपर वाला फंडा कब लगना था बताओ? हाँ जी, जब हम बेस मूव ना करें तो सेम डायरेक्शन में माइनस, अपोजिट में ऐड। तो आपको समझ में आया यहाँ पर velocity of monkey with respect to train, train is moving, train is opposite direction में क्या करेंगे फिर हम माइनस कर देंगे, तो शॉर्टकट वहाँ लग जाता है सेवन माइनस थ्री। क्लियर बेटा? ज्यादातर बच्चों को कंफ्यूजन रहता है जी इस केस में। कुछ समझ में आया कि नहीं आया? आया बेटा? आया जी? ये बेसिक डिफरेंस समझ में आया क्या करना होता है? एक क्वेश्चन है जी, रिलेटिविस्टिक फिजिक्स बहुत मजेदार फिजिक्स है, जरा समझ लीजिएगा। इक्वेशन ऑफ मोशन भी इसमें अलग लगती हैं, सारी इक्वेशन ऑफ मोशन बेटा अलग लगती हैं। कैसे लगती हैं आप इस बात को समझें। मान लीजिए दो बॉडीज हैं, वो मूव कर रही हैं, दोनों में गैप है जो centre to centre, centre to centre gap कितना है? एक सौ पचास मीटर है जी।
ये बॉडी ए है जी, लेफ्ट साइड बढ़ रही है टेन मीटर पर सेकंड के साथ। ये बॉडी बी है जी, ये बढ़ रही है जी ट्वेंटी मीटर पर सेकंड के साथ। बेटा रिलेटिव वेलोसिटी हर बच्चे के लिए थोड़ी सी थोड़ी सी परेशानी का कारण बनती है। अगर आप इसको ध्यान से प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो क्वेश्चन थोड़ा लगना मुश्किल हो जाता है। क्वेश्चन है when and where two bodies will collide, कहाँ और कब ये दो बॉडीज कोलाइड करेंगी? तो मान लेते हैं जी, क्या मान लें, मान लो बेटा, क्या मान लेना है हमने, यहाँ से x दूरी पे ए ने डिस्टेंस कवर किया और 150 माइनस एक्स है जी वो किसने कवर किया, बी ने कवर किया। ठीक है, तो बच्चों ये क्वेश्चन कैसे निकाला जाता है? अभी सबसे पहले देखो ग्राउंड मूव कर रहा है, नहीं कर रहा ना यार, कोई शिप तो है नहीं, ट्रेन तो है नहीं, ग्राउंड मूव कर रहा है। तो रिलेटिविस्टिक स्पीड कितनी है, स्पीड रिलेटिविस्टिक कितनी आएगी बताओ, थर्टी आ गई, अपोजिट डायरेक्शन जोड़ लो, बोलो यार। डिस्टेंस रिलेटिविस्टिक कितना है, डिस्टेंस कौन सा जी है, इसको रिलेटिविस्टिक कहते हैं, कितना है जी, एक सौ पचास, एक सौ पचास। तो टाइम क्या होगा जी, टाइम क्या होगा जी, टाइम क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। ये बात याद रखना कि रिलेटिविस्टिक में हमेशा रिलेटिविस्टिक पैरामीटर लगते हैं। रिलेटिविस्टिक डिस्टेंस कितना है 150, रिलेटिविस्टिक स्पीड कितनी है 30, टाइम क्या लगेगा जी, 5 सेकंड लगेंगे कोलाइड होने में। एक्स कितना आ गया बेटा, एक्स कितना आ गया बताओ, पहला बॉडी कितना कवर करेगी, ten into five that is fifty metre, और दूसरी 100 मीटर। समझ में आया जी बेटा, समझ में आया कि नहीं आया है? अभी अगर आप ये कहोगे सर जी ये तो आपने रिलेटिविस्टिक से इतना आसानी से निकाल दिया है ना, इक्वेशन ऑफ मोशन लगा के दिखाओ सभी पे, मन में ऐसा ख्याल आता है ना कि sir ji equation of motion से भी तो निकाल के दिखाओ कैसे होगा। देखो तो दोनों समझा देता हूँ क्या फर्क है। रिलेटिविस्टिक अप्रोच से क्वेश्चन कितना आसान बन जाता है। सिंपल वे में आप कैसे करते बेटा? सिंपल इक्वेशन क्या बनती, इसकी इक्वेशन क्या बनती है, एक्स क्या था बताओ, U T, U T ten into T, बोलो बेटा। सिंपल तुम क्या लगाते हो, what is x, ten into time T, बोलो भाई, समझ में आया। दूसरी इक्वेशन क्या बनती, 150 माइनस एक्स क्या आता है ये, 20 इंटू टी, बोलो। अब इसकी वैल्यू यहाँ भर दूँ, 150 minus ten T equals to twenty T, 150 equals to thirty T, T equals to 5 second. और एक्स कितना आता है, ठीक है जी, और ये कितना आता है, 100 metre from B, 50 metre from A. कौन सा ज्यादा अच्छा मेथड है? ये सिंपल इक्वेशन ऑफ मोशन लगाया है नीचे वाला, ऊपर क्या है जी, सिंपल रिलेटिविस्टिक लगाया है कि भाई टाइम क्या होगा, ये रिलेटिविस्टिक डिस्टेंस है अपॉन रिलेटिविस्टिक स्पीड। समझ में आया जी? तो बच्चों सारी इक्वेशन ऑफ मोशन आज आप लाइफ में पहली बार सीख रहे हैं कि we relativistic क्या होता है, U relativistic plus A relativistic into T, पहला इक्वेशन। दूसरा क्या बनेगा, S relativistic equals to U relativistic into T, time relativistic नहीं होता, A relativistic into T square, V relativistic square equals to U relativistic square plus two A relativistic into S relativistic. तो सारी इक्वेशन ऑफ मोशन रिलेटिविस्टिक के साथ भी चलती हैं बेटा। और देखो रिलेटिविस्टिक की एक बड़ी बात कि अगर ए रिलेटिविस्टिक, अगर ए रिलेटिविस्टिक जीरो हो, अगर ए रिलेटिविस्टिक जीरो हो तो मोशन क्या हो जाएगा, uni-, uniform motion in relativistic physics. और यूनिफॉर्म मोशन का एक ही इक्वेशन है, वो क्या है, एस रिलेटिविस्टिक क्या होगा, you relativistic into time.
चलें जी, चलिए आगे बेटा। क्वेश्चन है जी, ये फिजिक्स कहाँ पर लगेगी? जैसे आप कोई वर्टिकल मोशन कर रहे हो, कोई भी वर्टिकल मोशन है, आपने दो बॉलें ऊपर फेंक दी या दो ऊपर से नीचे डाल दी, तो रिलेटिविस्टिक एक्सेलरेशन क्या है? जीरो है। दोनों का एक्सेलरेशन सेम डायरेक्शन में लग रहा है, दोनों का सेम लग रहा है नहीं लग रहा है, तो रिलेटिविस्टिक क्या हुआ? तो वो प्रॉब्लम्स बहुत आसानी से अभी सॉल्व होने वाली हैं। कोई भी वर्टिकल मोशन है उसमें ग्रेविटी की वैल्यू दोनों बॉडी के लिए सेम रहेगी, तो ए रिलेटिविस्टिक क्या हो जाएगा? जीरो। तो वाई एक्सिस पे प्रॉब्लम्स आप बहुत ही आसानी से निकाल पाओगे इन the relativistic physics. ठीक है जी। जैसे कोई क्वेश्चन है जी, एक बॉडी है जी, पाँच मीटर पर सेकेंड से चल रही है, दूसरी बॉडी है जो वो पंद्रह मीटर पर सेकेंड से चल रही है। ओके, इस बॉडी की लंबाई सौ मीटर है और इस बॉडी की लंबाई सौ मीटर है। ठीक है जी। तो अगर आप ध्यान देंगे, एक यहाँ पर जो डिस्टेंस रिलेटिविस्टिक है, रिलेटिविस्टिक ये क्या होगा? स्पीड रिलेटिविस्टिक इनटू टाइम। ये फार्मूला बेटे ऑथेंटिक नहीं है जी, not authentic.
क्यों ऑथेंटिक नहीं है? आप सिचुएशन देखिए, ये सौ मीटर की है, ये सौ मीटर की है। तो अब यहाँ पर स्पीड रिलेटिविस्टिक तो आ गई, कितनी आ गई? Twenty metre per second. Opposite direction में जोड़ दिया मैंने तुरंत ही, ठीक है? अब डिस्टेंस रिलेटिविस्टिक क्या आएगा? डिस्टेंस रिलेटिविस्टिक क्या आएगा? ये तो आप सौ और सौ क्या ले लोगे? दो सौ ले लोगे। तो टाइम क्या आ गया जी? दो सौ अपॉन बीस क्या आ गया? टेन सेकेंड। ये ऑथेंटिक नहीं है बेटा, क्योंकि बॉडी की लेंथ है, आप उससे रिलेटिविस्टिक डिस्टेंस नहीं निकाल सकते, इसलिए फॉर्मूला ऑथेंटिक नहीं है। कुछ छोटे मोटे क्वेश्चंस और करने की कोशिश करते हैं बच्चे, ठीक है जी। चलिए क्या क्वेश्चन है? हाँ बेटे बताइए। ये ऑथेंटिक फॉर्म जैसे बॉडी की लेंथ दे रखी है, उस केस में एप्लीकेबल नहीं है, उस केस में फिर एप्लीकेबल वो नहीं है, तभी आपको लिखा है not authentic. एक सिंपल क्वेश्चन आपको करवा रहा हूँ जी, रिलेटिविस्टिक के क्वेश्चन टू डी में, इसको टू डी कहते हैं, रिलेटिविस्टिक इन टू डी। एक बॉडी है जी, ये हमारा फ्रेम ऑफ रेफरेंस बन गया, टेन मीटर पर सेकेंड से जा रही है, एंगल बना रही है थर्टी डिग्री, क्या बना रही है? थर्टी डिग्री। और एक दूसरी बॉडी है, ध्यान दें बेटा, एक दूसरी बॉडी है, ये डाउनवर्ड जा रही है टेन मीटर पर सेकेंड के साथ, और ये एंगल बना रही है थर्टी डिग्री का। ये बॉडी ए है, ये बी है। फाइंड रिलेटिविस्टिक स्पीड, देखिए कौन सा बच्चा निकालेगा वी ए बी, निकालो वी ए बी क्या होगा। अगर आपने निकाल दिया तो आपको कंसेप्ट समझ में आ गया है। हाँ जी बच्चों देखो जी, वी ए क्या आ गया, वी ए आ गया ten cos thirty I cap plus ten sine thirty J cap, solve कर लिया। Cos thirty root three by, root three by two होता है, five root three I cap plus five J cap. A आ गया जी, वी वी आ गया बेटा, आ, ये आ गया कॉस कंपोनेंट, तो ten cos thirty minus J cap plus ten sine thirty i cap. ये बन गया minus root five root three j cap plus five i cap. क्या निकालना था हमने? वी ए बी क्या होगा? V A minus V B कितना हुआ जी? Five root three i cap plus five j cap minus five root three j cap plus five i cap. तो समझते हैं बात को। I cap I cap common है, पाँच कॉमन आ गया, five root three i cap plus five i cap five j cap plus five root three j cap. बस परिवार, हाँ माइनस फाइव आएगा, सही है यार, है ना। कुछ कटा, कुछ भी कैंसिल नहीं हो रहा है इसमें, है। तो बस यही आंसर कॉमन ले लीजिए, यही आंसर है आपका, यही आंसर है। Five common root three minus one i cap plus five, ये आपका आंसर आ गया जी। समझ में आया जी रिलेटिव वेलोसिटी कैसे करनी है, कैसे क्वेश्चंस करने हैं। कुछ क्वेश्चंस मैं आपको एक दो बुकलेट से समझा देता हूँ तो वो थोड़ा फास्ट भी हो जाएँगे और आप आसानी से कर पाएँगे, क्योंकि पहले आपको रिलेटिव वेलोसिटी समझनी पड़ेगी, फिर हम रिवर मैन और वो बाकी प्रॉब्लम्स हैं वो डिस्कस करेंगे। तो देखिए आ, एक क्वेश्चन है जी आपके सामने, क्वेश्चन देखिए, कोई दो बॉल है जी ऊपर की तरफ जा रही है पाँच मीटर पर सेकंड और ये दस मीटर पर सेकंड के साथ। Find separation between them after one second, एक सेकंड के बाद इनमें सेपरेशन बताइए। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे पहली बॉडी पे ग्रेविटी किधर लग रही है बेटा? डाउनवर्ड। दूसरी पे कहाँ लग रही है? ए रिलेटिविस्टिक क्या आएगा जी? जीरो हो गया। जब ए रिलेटिविस्टिक जीरो है तो क्या आएगा? सिंपल कंसेप्ट क्या आएगा बच्चों?
एस क्या आएगा? Velocity relativistic relativistic velocity into time दोनों सेम डायरेक्शन में है। रिलेटिविस्टिक वेलोसिटी माइनस कर देंगे, कितना आ जाएगा? दस में से पाँच गया, पाँच पाँच टाइम कितना है? वन तो दूरी कितनी आ गई? कितनी आसानी से क्वेश्चन हमने निकाल लिया। कुड़ियों तुसी जमा ध्यान नहीं दिता, दंद कड्ढी जाने पिछे। रिलेटिविस्टिक ज़ीरो ठीक है जी। बेटा ये ऊपर जा रहा है, ये भी ऊपर जा रहा है। शॉर्टकट क्या है? रिलेटिविस्टिक ज़ीरो है तो डिस्टेंस रिलेटिविस्टिक क्या है जी? वेलोसिटी रिलेटिविस्टिक इनटू टाइम तो रिलेटिविस्टिक कितना आ गया? पाँच। टाइम क्या है? एक। आंसर क्या आ गया? कितने आसानी से आपने ये प्रॉब्लम लगा दिया है। इसका लगाने का रीजन कैसे लगा? जब आपका क्या है बेटा? ऑल्टरनेट मेथड रिलेटिविस्टिक क्या है जी आपका? ज़ीरो है। क्लियर? तो वीबीए निकाल लिया बेटा, पाँच। एसबीए क्या होगा? Relativistic velocity into time. Okay, otherwise आपको क्या कर लगाना था? ऊपर दूसरा मेथड है, इक्वेशन ऑफ़ मोशंस। ये ब्यूटी है इस कंसेप्ट की, आप समझ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है जी? ये एक बॉडी है जी, आपने ऊपर से नीचे गिरा दी है, दूसरी बॉडी नीचे से आपने ऊपर गिरा दी है। क्या पूछा आपसे? Find the time after which both the balls will meet. अगर हम ध्यान दें, जब भी कभी वर्टिकल मोशन है, फ्री फॉल मोशन है या वर्टिकल मोशन है, तो ग्रेविटी दोनों पे सेम लग रही होती है, तो ऑलवेज रिलेटिविस्टिक क्या आएगा जी? हमेशा हमेशा ज़ीरो हो जाएगा यार। तो रिलेटिविस्टिक डिस्टेंस निकालने का तरीका क्या हुआ? रिलेटिविस्टिक वेलोसिटी इनटू टाइम। ये बीस आ रही है, तीस, दोनों को जोड़ दो, रिलेटिविस्टिक वेलोसिटी कितनी आ गई? पचास आ गई। बोलो डिस्टेंस क्या दिया है? एक सौ पचास, टाइम क्या है? टी, व्हाट इज टी? कितनी आसानी से वो क्वेश्चंस आप निकाल पा रहे हो, जो आपने ऑर्डिनरी क्वेश्चंस है वो ऑर्डिनरी क्वेश्चंस है बेटा, काफी मुश्किल से निकालते हो। उसमें आप इक्वेशन, पहले एस वन की इक्वेशन, फिर एस टू की इक्वेशन, फिर दोनों का डिस्टेंस ऐड करना। रिलेटिविस्टिक में कितनी आसानी से क्वेश्चंस निकल जाते हैं, ठीक है। बुकलेट बेटे आपको दे रखी है रिलेटिव रिलेटिव वेलोसिटी की, उसमें ये सारे क्वेश्चन दिए गए हैं, घर पे आपको ये ट्राई करने हैं जी। Thank you ji.